Good morning students, class 8th exercise first start करेंगे, वैसे हमने थोड़ा बुद स्टार्ट किया हुआ इसका, ठीक है, first exercise आपकी है rational numbers, rational numbers के अंदर सबसे पहले आपको introduction देंगे, basic concept बताऊंगी आपको, कि numbers अखिर होते क्या है, numbers का पता होना आपको बहुत जुरुरी है, कि natural numbers, core numbers, integers, rational numbers और properties वगरा क्या होत है, सबसे पहले natural numbers, natural numbers को क्या आप बोलते हैं, देखो natural numbers जो होते हैं, 1 से start होते है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 से लेकर infinite तक, ठीक है, तो उनको क्या बोला जाते है, natural numbers, whole numbers, whole numbers, देखो natural numbers का collection है, जो natural numbers का sets है, उसके अंदर आप 0 को include कर दो, तो आपके पास वो क्या बन जाएगा, whole number बन ज से लेकर infinite तक, इसी तरह से integers, integers क्या होते हैं, देखो natural numbers, whole numbers, इन सबको तो मिलाना ही है, और साथ में negative terms हो रा जाएंगे, negative numbers हो रा जाएंगे, तो वो आपके क्या बन जाएंगे, integers बन जाएंगे, देखो, मैंने लिखा भी हो है, for example, सारी चीज़े दे रखी हैं, इसके अंद numbers, ratio numbers क्या होते हैं, in numbers which can be written in the form of P upon Q, वे number जिनको हम P upon Q की form में लिख सकते हैं, और end Q is not equals to zero, or Q is not equals to zero होना चाहिए, उनको क्या बोला जाता है, ratio number, ठीक है, example देखो, P upon Q का मतलब है, कि, मतलब P upon Q की form में लिखे, जैसे 2 upon 3 हो गया, minus 2 upon 3 हो गया, 6 upon 7 हो गया, 1 by 2 हो गया, अब देखो, zero आप क्या दोगे, कि P upon Q की form में नहीं है, लेकिन zero के divide में अगर 1 लगाते हो आपको, क्योंकि zero अकेला है, अकेला है, तो इसके नीचे, इसका मतलब divide में 1 है, तो 1 अगर ल numbers, ठीक है, अब आकी आती है, properties, properties क्या होती है, associative properties, associative property में two types की properties होती है, एक तो addition में होती है, और एक multiplication के अंदर होती है, subtraction और division के अंदर associative property काम नहीं करती है, ठीक है, associative का मतलब क्या होता है, कि, कहने का मतलब भी, आप चाहिए इदर से गुमा के ले लो, चाहिए इदर से गुमा के ले लो answer दोनों तरव से सीम अना चाहिए उसको बोला जाता है associated property ठीक है जैसे for example a plus bracket में जैको b plus c कर दिया मतलब पहले b plus c को add कर दिया फिर बाद में जो answer आया उसको a में add किया और यह किसके equal होता है चाहे पहले a plus b को add कर दो बाद में c को add कर दो multiplication के अंदर पहले b और c को multiply कर दिया फिर उसका multiplication a से कर दिया चाहे a और b को पहले multiply कर दो फिर उसका multiplication c से कर दो answer दोनों तरफ से सेम आएगा तो यही चीज़ हमें बताएं देखनी है कि answer दोनों तरफ से सेम आना चीज़ है जैसे मरें उसको भुमा के करो तो उसको क्या बोलते है associative property ठीक है अब देखो इनके उपर questions है यह exercise जो आपकी 1.1 start है और इसमें exercise 1.1 के अंदर question number first question number first क्या है आपका using property find अब हमें property use करके इसको find कर देखो minus 2 by 3 into 3 by 5 plus 5 by 2 minus 3 by 5 into 1 by 6 अब इसमें क्या किया देखो मैंने मुझे यहाँ चीज़ क्या दिख रही है कि 3 by 5 multiply के अंदर और 3 by 5 multiply के अंदर common है ठीक है मैंने क्या किया minus 2 by 3 into 3 by 5 को एक अठाक लिखा हुआ है और उदर से minus 3 by 5 into 1 by 6 को मैंने एक साथ कर लिया और plus 5 by 2 अलग गया इसको मैंने लग से शुख यहाँ पे लिख दिया ठीक है 3 by 5 देखो दोनों में common आ रहा है दोनों terms के अंदर दोनों terms में common आ रहा है तो 3 by 5 common ले लिया हमने अंदर बच्चा आपके पास minus 2 upon 3 minus 1 upon 6 plus 5 upon 2 ठीक है तो two answer आएगा तो यह आपका property यूज करके हमने इसको क्या किया है find किया है इसी तरह से इसका second part है आप इसको खुद solve करोगे solve मैंने कर दिया है लेकिन आप इसको खुद से try करना की किस तरह से किया है question number second देखो write the additive inverse of each of the following additive inverse का मतलब क्या होता है कि additive inverse का मतलब कि इस number की अंदर हम additive लिखे है ना additive मतलब additive का अगर inverse निकालना है तो जो भी आपके सामने number है ना उसके just opposite sign का number हमें add करना है opposite sign का number हमें add करना है और उन दोनों का addition क्या बनना चीए जीरो बनना चीए अब देखो 2 by 8 का additive inverse क्या होगा 2 by 8 में plus का sign चल रहे है तो इसका inverse क्या होगा minus 2 by 8 ठीक है minus 5 upon 9 का additive inverse क्या होगा plus 5 upon 9 sign change होगे बस और कुछ नहीं minus 6 upon minus 5 है देखो minus minus तो cancel हो जाएंगे तो 6 upon 5 बचेगा अपने बस इसका additive inverse क्या होगा इसका opposite number मतलब minus 6 upon 5 sign change हो जाएगा ठीक है 2 upon minus 9 है तो इसका additive inverse बनेगा आपके पास 2 upon 9 minus खतम हो जाएगा मतलब जहाँ minus है वहाँ plus कर दो जहाँ plus है वहाँ minus कर दो minus 19 upon 6 है तो अपने पास इसका additive inverse आएगा 19 upon 6 ठीक है समझ में आ रही है ना बात question number third है verify that minus minus x is equals to x वह कहते है कि verify करो कि minus x के आगे अगर हम minus का sign ओ लगा देते हैं तो यह minus minus plus होके positive x हमारे पास result आएगा ठीक है और आएगा यह गलत भी नहीं है देखो x first part के अधर रहे है x is equals to 11 upon 15 तो 11 upon 15 अगर मैं उपर जिसमें हमें verify करना उसमें put करूँ यह x की value है तो 11 upon 15 के आगे minus का sign आएगा क्योंकि हमें उपर दे रखे हैं और minus का sign बाहर भी आएगा क्योंकि हमें उपर given है अब देखो minus minus plus होके क्या बनाएगा 11 upon 15 ही बनाएगा जो कि किसके equal है खुद x के equal है तो verified यहां से होता है अब इसका second part आप खुद करोगे मैंने यहां पर लिखके छोड़ दिया solve आप खुद करोगे ठीक है first मैंने कर दिया second आप खुद करोगे question number four देखो find multiplicative inverse multiplicative inverse का मतलब क्या होता है multiplicative inverse के अंदर जो value होती है उसका उल्टा हो जाता है ठीक है इसमें ऐसा नहीं होता इसमें sign change नहीं होता ध्यान रखना इसमें sign नहीं बदलता इसमें सिरफ और सिरफ value जो होती है opposite हो जाती है उल्टी हो जाती है जैसे minus 13 upon 1 है तो इसका inverse क्या बनेगा 1 upon 13 minus 1 upon 13 उल्टा हो गया minus 13 upon 19 का inverse क्या बनेगा minus 19 upon 13 ठीक है इसी तरह से बागी की पार्ट्स हैं इसके आप यह मैंने दो पार्ट्स ही करके बताएं हैं यहाँ पर बागी आप खुद करोगें ठीक है question number five देखो name the property under multiplication of each देखो property बतानी है मैंने आपको क्या का था कान चाहिए इदर से मोडो रो रो चाहिए उदर से मोडो रो हमारे पास answer क्या आना चाहिए same आना चाहिए है ना यही बताया था ना answer same आना चाहिए तो अब देखो minus four upon five into one ठीक है equal to one into minus four upon five बात तो एक ही है answer दोनों तरफ से क्या आएगा minus four upon five आएगा मतलब यह a into b or equal to b into a है इसका मतलब यह कौन सी property है associative है in multiplication ठीक है question number six देखो multiply six by six upon three 13 by the reciprocal of minus seven upon sixteen reciprocal का मतलब होता है उलता वो कहता है कि multiply करो six upon 13 को किससे minus seven upon sixteen के reciprocal से इसके reciprocal से तो minus पहले तो reciprocal बताओ minus seven upon sixteen का reciprocal क्या होगा minus seven upon sixteen का reciprocal होगा minus sixteen upon seven ठीक है तो अपने को multiply करना है six upon thirteen को multiply किससे करोगे minus sixteen upon seven से तो देखो 16, 6 जा होते है minus 96, 13, 7 जा होते है 91, तो अपने आपना सांसर आ जाएगा, ठीक है tell what property allows you to 1 by 3 into 6 into 4 by 3, और 1 by 3 into 6 into 4 by 3, देखो यह कौन सी property है, आप खुद भी बताओ मैंने बताई है, A into B into C, और A into B कठा, फिर into C, तो यह कौन सी property है, associative property है ठीक है question number 8 है is 8 upon 9 the multiplicative inverse of minus 1 upon 8 upon 9, A 1 upon 8 why or not, वो कहता है कि 8 upon 9, जो है multiplicative inverse है क्या minus 1 fraction के अंदर mix fraction दे रखे है, देखो minus 1, 1 by 8 जो है, इसको गर आप solve करोगे तो minus 9 upon 8 बनाएगा minus 9 upon 8 तो multiplicative inverse क्या होता है multiplicative inverse होता है just उसका opposite ठीक है, तो 8 upon 9 का multiplicative inverse होगा 9 upon 8 होगा न 9 upon 8 आना चाहिए जबकि हमारे पर सांसर क्या रहा है minus 9 upon 8, minus का sign नहीं आना चाहिए तो यह wrong है, ठीक है question number 9, देखो 0 upon 3, the multiplicative inverse of 3, 1 by 3, why or not देखो, 3, 1 by 3 को solve करें, तो 10 by 3 आते हैं ठीक है, और 0.3 को solve करते हैं, तो 3 by 10 आते हैं तो 3 by 10 का उल्टा कितना होगा, 10 upon 3 होगा तो यह तो right बन रहा है ठीक है, question number 10 और question number 11 आपको examples हैं, मतलब यह फिलप्स हैं, यह आप फिल कर सकते हो मैंने फिर भी इसमें answers लिख दी हैं आप उसको देख के solve कर लेना ठीक है, और बाकी मैंने आपकी 1.1 exercise कंप्लीट कर दी है इसके अंदर, ठीक है इसे में अज़ देज उतार लेना, सही धंग से काम कर लेना पेवकोफ नोटबू के अंदर और कुछ नहीं आये समझ में तो मुझे परसनली मेरे contact number पे मुझे contact कर लेना ठीक है, कोई problem नहीं है आपको जब भी कुछ पूछना हो तो मुझे आप contact कर सकते हो अगर कोई question नहीं समझ में आया तो ठीक है, तो इतना काम आप जरूर कर लेना साफ साफ काम करना फिर नोट्बुक पे थेंक यू